इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Vomikind Syrup 30 ml anti emetics नामक दवाओं के एक समूह से संबंधित है, जिसका उपयोग मुख्य रूप से उल्टी यानी कि बीमार होने और जी मिचलाने यानी कि बीमार महसूस करने की रोकथाम में किया जाता है, जो आमतौर पर कैंसर कीमोथेरेपी, विकिरण उपचार या सर्जरी के बाद होता है। मतली एक असहज भावना है जिसमें एक व्यक्ति को उल्टी करने की इच्छा होती है, जबकि उल्टी पेट की सामग्री को बलपूर्वक निर्वहन करने के लिए शरीर की प्राकृतिक प्रतिक्रिया है। Vomikind Syrup 30 ml में ओंडेनस्ट्रोन होता है, जो शरीर में एक रसायन यानी कि सेरोटोनिन की क्रिया को रोकता है, जो मतली और उल्टी पैदा करने के लिए जिम्मेदार होता है। परिणामस्वरूप Vomikind Syrup 30 ml surgery, cancer chemotherapy, गर्भावस्था या मोशन सिकनेस जैसी स्थितियों के कारण होने वाली मतली और उल्टी की सनसनी को रोकता है। Vomikind Syrup 30 ml को भोजन के साथ या बिना भोजन के एक गिलास पानी के साथ लिया जा सकता है। Vomikind Syrup 30 मिली तीन रूपों में उपलब्ध है, अर्थात मौखिक रूप से विघटित करने वाली गोलियां, टैबलेट और मौखिक समाधान। डॉक्टर डोजिंग फॉर्म की जांच के बाद दवा लेने का सही तरीका सुझाएंगे। Vomikind Syrup 30 ml लेने वाला व्यक्ति अक्सर साइड इफेक्ट का अनुभव करता है, जिसमें गर्मी, कब्ज, सिरदर्द, दस्त, सिरदर्द, उनींदापन, थकान की भावना शामिल है। हालांकि हर व्यक्ति को Vomikind Syrup 30 मिली के दुष्प्रभावों का सामना नहीं करना पड़ता है और यहां तक Vomikind Syrup 30 मिली के कुछ अप्रिय प्रभावों को भी चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। Vomikind Syrup 30 मिली का उपयोग उन व्यक्तियों में प्रतिबंधित है जिन्हें इनमें से किसी से भी एलर्जी है। इस दवा में मौजूद तत्व बताना आपका डॉक्टर यदि आप लीवर, किडनी या हृदय विकारों का सामना कर रहे हैं। एक गर्भवती महिला को अपने डॉक्टर को अपनी गर्भावस्था के बारे में बताना चाहिए, क्योंकि गर्भावस्था में इस दवा का उपयोग नहीं किया जा सकता है, क्योंकि इससे बच्चों में जन्म विकृति हो सकती है। Vomikind Syrup 30 मिलीलीटर स्तनपान दूध में पारित हो सकता है, इसलिए इसे नहीं दिया जाना चाहिए एक महिला को जो अपने बच्चे को स्तनपान करा रही है। Vomikind Syrup 30 ml में लैक्टोज होता है, इसलिए अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपके पास कुछ शर्करा के प्रति असहिष्णुता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।